हेलो बच्चों, welcome to R D classes. आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। और जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं साइंस क्लास टेन, और जिसका हम लोग CHAPTER-6 जैव प्रक्रम के बारे में हम पढ़ रहे हैं। और मैंने आपको पिछली वीडियो में जैव प्रक्रम के बारे में बताया था कि जैव प्रक्रम क्या होता है और वो जैव प्रक्रम कौन-कौन से हैं। तो वो आपके जॉब जैव प्रक्रम जो थे, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसे ज़रूर देखें, जिसमें मैंने जैव प्रक्रम के बारे में और जैव प्रक्रम हमारे लिए क्यों, यानी कि सजीवों के लिए क्यों आवश्यक है, इसके बारे में बताया गया है। और मैंने जैव प्रक्रम कौन-कौन से बताए थे, पोषण, श्वसन, वहन और उत्सर्जन। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक होगा, हमारा पहला जैव प्रक्रम है पोषण, यानी कि पोषण किसे कहते हैं। ठीक है, पोषण किसे कहते हैं, तो आज का हमारा टॉपिक है। तो पोषण का मतलब होता है कि जैसे अगर हम कोई कार्य करते हैं या साइकिल चलाते हैं, तो अगर हम साइकिल को चलाते हैं या कोई कार्य करते हैं तो क्या करते हैं, हम थक जाते हैं। ठीक है, थक जाने का मतलब क्या हो गया, हमारे अंदर ऊर्जा की कमी आ जाती है। तो फिर अगर हमको ऊर्जा को बढ़ाना हो तो उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए हम कोई भी भोज्य पदार्थ ग्रहण करते हैं जिससे हमारे अंदर एनर्जी फिर से डेवलप हो जाती है, यानी कि हमारे अंदर फिर एनर्जी आ जाती है। तो उसी को बोला जाता है पोषण। पोषण का मतलब होता है भोजन को ग्रहण करना, पचे भोजन का अवशोषण करना, एवं शरीर द्वारा अनुरक्षण के लिए उसका उपयोग करना पोषण कहलाता है। यानी कि भोजन को आप ग्रहण करेंगे, ठीक है, भोजन को ग्रहण करने के बाद जब भोजन पच जाता है तो उसका अवशोषण होगा, अवशोषण होकर के जो ऊर्जा होगी वो हमारे पूरे बॉडी में भेजी जाएगी। ठीक है, अब भोजन को हमने ग्रहण किया, उसका अवशोषण कर लिया, इसके बाद उस भोजन का उपयोग कहाँ करेंगे, शरीर द्वारा अनुरक्षण के लिए, यानी हमारे शरीर के जैसे, जैसे अगर हमारे शरीर में ऊर्जा की कमी आ गई तो हमने कोई भी चीज़ यानी भोज्य पदार्थ कोई भी खा लिया, ठीक है, तो उसके बाद क्या होगा, उसका मतलब हो गया कि हमने भोज्य पदार्थ ग्रहण कर लिया, अब उस भोज्य पदार्थ का अवशोषण होगा, अवशोषण हो जाएगा। अब जब अवशोषण हो जाएगा उसके बाद उसका यूज होगा, यानी कि अवशोषण होने के बाद अलग-अलग तरीके से, यानी हमारे शरीर के अनुरक्षण के लिए यूज होगा, जहाँ पे जिसकी कमी होगी, यानी हमारे शरीर के अंदर जो टूट फूट है उसको भरा जाएगा, ऊर्जा की कमी है ऊर्जा को, अ, डेवलप किया जाएगा। ठीक है, तो इसे कहा जाता है पोषण। पोषण का मतलब होता है भोजन को ग्रहण करना, पचे भोजन का अवशोषण करना एवं शरीर द्वारा अनुरक्षण के लिए इसका उपयोग करना पोषण कहलाता है। ठीक है, अनुरक्षण का मतलब हो गया कि हमारे शरीर का रक्षण करना, ठीक है, जो भी कमियां हैं उसको पूरा करना, जो हमारे शरीर के अंदर टूट फूट हुई है उस टूट फूट को पूरा करना अनुरक्षण कार्य होता है।
अब जो है भोजन के आधार पर पोषण को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो पोषण है, पोषण को दो भागों में बांटा गया भोज्य पदार्थ के आधार पे। एक है आपका स्वपोषी पोषण, दूसरा है विषमपोषी पोषण, ठीक है। यानी कि जो पोषण है हमारा उसके दो पार्ट हैं, स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण। अब जैसा कि यहाँ पे स्वपोषी पोषण नाम से ही पता चल जाता है कि स्वपोषी यानी कि स्व का मतलब हो गया खुद, खुद का पोषण, ठीक है। यानी कि जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं उनको बोला जाता है स्वपोषी पोषण। सीधे सीधे बोल सकते हैं आप, स्वपोषी पोषण का मतलब होता है कि जो अपना भोजन स्वयं बनाते हों उनको स्वपोषी पोषण कहते हैं। अब आप कहेंगे कि मैं भी तो अपना भोजन अपने हाथ से स्वयं बना सकता हूं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। भोजन स्वयं बनाने का मतलब हो गया कि वो भोजन के लिए किसी अन्य वस्तु पर निर्भर नहीं करते, यानी कि किसी अन्य, अन्य सजीव पर निर्भर नहीं करते हैं, ऐसे समझे। जो ये अपना भोजन के लिए, जैसे हो गया पौधे, स्वपोषी पोषण का उदाहरण ले सकते हैं आप, पौधे, ठीक है, मनुष्य नहीं। ऐसा मत सोचिए क्या कि आप अपना भोजन बनाते हैं तो आप भी स्वपोषी में आएंगे, ऐसा नहीं है। स्वपोषी का मतलब होता है कि जो अन्य सजीव पे निर्भर ना करते हों, ठीक है। ये जो होता है स्वपोषी पोषण में, ये अन्य सजीवों पर निर्भर नहीं करते हैं, बल्कि ये अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, वातावरण से ये अपना भोजन बनाते हैं। अब स्वयं बनाने का मतलब ये कैसे बनाते हैं भोजन, तो जिसमें पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपना भोजन, जिसमें जीव अपने, सॉरी यहाँ पे दो बार हो गया है, अपने आसपास के वातावरण में उपस्थित सरल अजैव पदार्थों जैसे CO2, पानी, सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, उनको बोला जाता है स्वपोषी पोषण। यानी कि स्वपोषी पोषण का मतलब होता है कि जिसमें जीव जो है अपना भोजन स्वयं बनाते हो उसको बोलेंगे स्वपोषी पोषण। अब बनाते कैसे हैं, यानी कि स्वपोषी पोषण में कैसे वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, तो वे क्या करते हैं कि अपने आसपास उपस्थित जो अजैविक पदार्थ हैं, जैसे CO2 हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया आपका, पानी हो गया और सूर्य, ठीक है, यानी जो अजैविक पदार्थ हैं CO2, पानी और सूर्य का प्रकाश, इनको वो ग्रहण करके, ठीक है, इनको अवशोषित करके और अपना भोजन का वो निर्माण करते हैं, जैसे हरे पौधे और शैवाल, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप देखेंगे कि जो स्वपोषी पोषण होते हैं वो अपना भोजन, यानी उनके भोजन करने के तरीके को हम बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण।
तो स्वपोषी पोषण के भोजन करने के तरीके को हम बोलते हैं प्रकाश, यानी कि स्वपोषी पोषण जो होता है, यानी कि ले लीजिए पौधे को, जो हरे पौधे होते हैं वो अपना भोजन कैसे बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से। इसके बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। और इस प्रकाश संश्लेषण को, प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि के लिए हमको CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, सूर्य का प्रकाश और एक क्लोरोफिल की आवश्यकता होती है। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये रहा आपका स्वपोषी पोषण। दूसरा पोषण होता है विषमपोषी पोषण। विषमपोषी पोषण का अर्थ होता है पोषण का वह तरीका जिसमें सजीव किसी अन्य सजीव पे डिपेंड करता हो, यानी कि भो, भोजन के लिए किसी अन्य सजीव पे डिपेंड करता हो, जैसे मनुष्य हो गया, ठीक है, तो उसे बोलेंगे विषमपोषी पोषण। देखिए, पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है बल्कि अपने भोजन के लिए अन्य जीवों पर निर्भर करता है, उसको बोला जाता है विषमपोषी पोषण। इसका उदाहरण है मनुष्य व अन्य जीव पौधों और शैवाल को छोड़ के, यानी कि पौ, हरे पौधे और नीले हरे शैवाल को छोड़ करके सभी मनुष्य और अन्य जीव जो होते हैं वो विषमपोषी पोषण होते हैं। विषमपोषी पोषण को एक तरह से और कह, कह सकते हैं कि जिसमें जीव जो होता है अपने भोजन के लिए किसी अन्य जीव पे डिपेंड करता है, यानी वो खुद अपना भोजन नहीं बना सकता है, उसे बोला जाता है विषमपोषी पोषण, ठीक है। अब यहाँ पे पोषण के आधार पे हम जीवों को दो भाग में बांट सकते हैं। जो पोषण है, पोषण के आधार पे जीवों को दो भाग में बांट सकते हैं। तो जो स्वपोषी पोषण होता है, यानी कि जिन सजीवों में स्वपोषी पोषण होता है उनको बोलते हैं स्वपोषी जीव, ठीक है। सजीव लिख सकते हैं, स्वपोषी सजीव, जीव या सजीव कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। और जिनमें विषमपोषी पोषण होता है उनको बोला जाता है विषमपोषी, विषमपोषी, ठीक है। पोषण के आधार पे हम जीवों को दो भागों में बांट सकते हैं, स्वपोषी जीव और विषमपोषी जीव। तो जिन सजीवों में स्वपोषी पोषण होगा उनको बोलेंगे स्वपोषी जीव, और जिन सजीवों में विषमपोषी पोषण होगा उसको बोलेंगे विषमपोषी जीव। और यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा कि स्वपोषी पोषण जो होता है प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से होता है, इसके बारे में जो है आप लोग डिटेल में पढ़ेंगे। अब यहाँ पे हम बात करते हैं विषमपोषी पोषण की। तो विषमपोषी पोषण में अभी भी इसके कई भाग हैं, ठीक है। जो विषमपोषी पोषण होता है इसके कई भाग हैं, जिसको मैं अभी आपको आगे बता रहा हूं।
ठीक है बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, विषमपोषी पोषण। तो जैसा कि मैंने बताया था, विषमपोषी पोषण का मतलब होता है कि ऐसे सजीव जो अपना भोजन बनाने के लिए स्वयं पे निर्भर नहीं होते, यानी कि अन्य सजीवों पर निर्भर होते हैं, वो अन्य सजीवों के माध्यम से अपना भोजन बनाते हैं, हम उनको बोलते हैं विषमपोषी पोषण। तो इस प्रकार के पोषण को बोला जाता है विषमपोषी पोषण, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कई कंडीशन है, यानी जो विषमपोषी पोषण वाले सजीव होते हैं वो अपना पोषण जो होता है कई तरीके से कर सकते हैं। जैसे कुछ सजीव ऐसे होते हैं जो संपूर्ण भोज्य पदार्थ को खाते हैं, उसका संपूर्ण भोज्य पदार्थ का अंतर्ग्रहण करते हैं, फिर पाचन करते हैं, ठीक है, और फिर उसका अवशोषण करके ऊर्जा को प्राप्त करते हैं। लेकिन कुछ सजीव ऐसे होते हैं जो सीधे ही भोजन को अवशोषित करते हैं, ठीक है, जो सीधे ही भोजन को अवशोषित कर लेते हैं, यानी कि वो संपूर्ण भोज्य पदार्थ को ग्रहण नहीं करते हैं, वो डायरेक्ट भोजन को अपने अवशोषित करके यानी कि चूस करके लेते हैं। तो वहाँ पे भी दो तरह के जीव होते हैं, एक होते हैं जो मरे हुए जीवों से अपना भोजन चूसते हैं, और एक तरह के सजीव ऐसे होते हैं जो सजीवों से यानी जो जिंदा हैं उनसे ही अपना भोजन वो चूसते हैं बिना उनको मारे, ठीक है। एक तो मरे हुए से चूसते हैं और एक जो होता है बिना मारे ही उसे उसकी सतह से अपना भोजन जो है अवशोषित करते हैं, यानी कि चूसते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला प्रकार है प्राणी पोषण, ठीक है, यानी कि जो आपका विषमपोषी पोषण होता है उसमें हमारा नंबर एक है प्राणी पोषण। प्राणी पोषण क्या होता है? इसमें जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ का अंतर्ग्रहण करता है तथा उसका पाचन शरीर के अंदर करता है। जैसे आपका हो गया अमीबा मानव, जैसे कि मैंने बताया आपको, इसमें जो सजीव होता है वो संपूर्ण भोज्य पदार्थ का पहले अंतर्ग्रहण करता है और उसके बाद जो है उसका पाचन करता है, शरीर के अंदर ही उसका पाचन करता है। और इस प्रकार के सजीवों को बोला जाता है प्राणी संपोषी, यानी कि जो जिसमें प्राणी संपोषण होता है उनको बोला जाता है प्राणी संपोषी। प्राणी संपोषी, इसका उदाहरण है जैसे कि मनुष्य और अमीबा, अमीबा हो गया, मनुष्य हो गया और पैरामीशियम हो गया, ये जो है आपके प्राणी संपोषण यानी कि प्राणी संपोषी जीव हैं और इनमें जो पोषण होता है वो होता है प्राणी संपोषण होता है। अब यहाँ पे संपूर्ण जो है आपका संपूर्ण भोज्य पदार्थ का मतलब होता है कि जैसे कि अगर आप आम खा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरे आम के पेड़ को, ठीक है? तो सिर्फ़ आम की बात, यानी कि जो आप खाते हैं, आम का मतलब हो गया कि पूरा आम नहीं या कि उसकी गुठली सहित नहीं, जो पदार्थ आप खा रहे हैं वही आपका संपूर्ण भोज्य पदार्थ होगा, ठीक है? तो जो प्राणी संपोषण होता है उसमें क्या करते हैं, जो सजीव होते हैं वो संपूर्ण भोज्य पदार्थ को ग्रहण करता है और उसके बाद उसका पाचन होता है, यानी उसके शरीर के अंदर उसका पाचन होता है। तो इस प्रकार के पोषण को बोलते हैं प्राणी संपोषण। फिर आपका दूसरा है मृतजीवी पोषण, यानी दूसरा विषमपोषी पोषण है मृतजीवी पोषण। तो मृतजीवी पोषण में क्या होता है, जैसा कि यहाँ पे नाम से ही पता चल जाता है, मृत जीवी यानी कि मृत जीव, यानी कि मरे हुए जीव, ठीक है? यानी ऐसा पोषण, ऐसा पोषण जिसमें मरे हुए जीवों से पोषण होता हो उसको बोला जाता है मृतजीवी पोषण। यानी जिसमें जो सजीव होता है वो मरे हुए जीवों से अपना भोजन, अपना भोजन जो है उससे अंतर्ग्रहण करता है, ठीक है? तो इसमें क्या होता है, जो सजीव होते हैं वो मरे हुए जीवों के सजीव सतह से भोजन को चूस लेते हैं, ठीक है? जैसे मृत जीवी अपना भोजन मृत जीवों के शरीर व सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं, यानी कि जो मृत मृत जीवी पोषण होता है उसमें जो सजीव होते हैं वो मरे हुए जीव या सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से जो है अपना भोजन प्राप्त करते हैं। जैसे आप अक्सर देखेंगे बारिश के मौसम में अगर कहीं कूड़ा कचड़ा रखा गया हो या लकड़ी रखी गई हो तो वहाँ एक छत्ते जैसी संरचना निकल आती है, ठीक है, छत्ता निकल आता है, उसको बोला जाता है कवक, ठीक है। इसका उदाहरण है फुफूदी और कवक। तो वो क्या करते हैं, वो अपना भोजन जो होता है सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से या मरे हुए जीवों से आ, उनसे चूसते हैं, ठीक है, अवशोषित करते हैं, यानी कि ये भोजन जो अंतर्ग्रहण नहीं करते हैं, ये भोजन को अवशोषित करते हैं, यानी कि चूस करके प्राप्त करते हैं। अब क्या हमारे लिए आवश्यक है मृतजीवी पोषण? मृतजीवी पोषण जो है हमारे लिए ही नहीं पूरे पर्यावरण के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, यानी कि बहुत ही लाभदायक है। अगर मृतजीवी पोषण नहीं होगा तो हमारे पर्यावरण में तमाम तरह की बीमारियां फैल जाएंगी। कैसे? अगर मृतजीवी पोषण नहीं है तो जैसे केले का छिलका आप खा करके फेंक देते हैं तो इस तरह के खा के फेंकेंगे और वो गलेंगे नहीं, जैसे है वैसे ही रह रह जाएंगे, ठीक है। तो कचड़ों की अंबार लग जाएगी, ढेर लग जाएगी। या अगर कोई जंतु जो है मर जाता है उसको बाहर फेंक दिया जाता है, तो क्या अगर वो गलता नहीं, ठीक है, अगर वो गलता नहीं तो क्या होता कि पूरे पर्यावरण में तमाम तरह से बू करने लगता और बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। तो ये जो ये उसको गलाने में मदद करते हैं, यानी कि जो भी कार्बनिक पदार्थ होता है वो उसको गला करके चूस लेते हैं। इसी तरह से अगर कोई जीव मर गया तो क्या करते हैं, उसको गला देते हैं और उसकी सतह को अवशोषित कर लेते हैं, जिससे वो क्या है, ख़त्म हो जाता है। तो जो मृतजीवी पोषण है वो हमारे लिए बहुत ही यानी कि पर्यावरण के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण यानी मायने रखता है। और इस तरह के जीव यानी कि जिनमें मृतजीवी पोषण होता है उनको मृतजीवी बोला जाता है, ठीक है। जिनमें मृतजीवी पोषण होता है उनको मृतजीवी बोला जाता है। फिर हमारा तीसरा पोषण है परजीवी पोषण। परजीवी, ठीक है, परजीवी यहाँ पे आप नाम से देख सकते हैं, पर का मतलब दूसरा, पर का मतलब दूसरा, जीव का मतलब सजीव, यानी कि दूसरे सजीव पे निर्भर करते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए कंडीशन इसी तरह से है, लेकिन अंतर क्या है, ये जो है जो मर जाता है उससे उसकी सतह से अवशोषित करते हैं, यानी उसकी सतह को चूस करके अपना भोजन तैयार पोषण करते हैं। लेकिन ये क्या करते हैं कि जो सजीव होता है उसको बिना मारे, यानी कि परजीवी अन्य जीवों के शरीर के अंदर या बाहर रहकर उनको बिना मारे उनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, यानी कि वो शरीर के अंदर या शरीर के बाहर रह करके किसी भी तरह से बिना मारे उन, उनसे जो है अपना भोजन चूसते हैं, ठीक है। जैसे फीता कृमि, फीता कृमि उदाहरण है जो आप शरीर के अंदर हमारी आंत में रहता है। फीता कृमि जो होता है वो आंत में रहता है और उसको भोजपुरी में केचुआ भी बोला जाता है, ठीक है। तो वो आंत में पाया जाता है, वो आंत से जो है भोजन को चूस करके अवशोषित कर लेता है। जू, जू जो होता है बालों में पाया जाता है, सिर में पाया जाता है। ये आपका बहुत ही, ये क्या करता है कि सजीव को बिना मारे, ये यहाँ पे देखिए जू जो है शरीर को, सजीव को मारता नहीं है, बल्कि उसकी सतह से ही अपना भोजन चूस करके प्राप्त करता है। इसी तरह से अमरबेला, अमरबेला जो होता है, अमरबेल जो होती है, सॉरी अमरबेल, अमरबेला नहीं है, अमरबेल है, ठीक है। अमरबेल जो होती है वो हरे पेड़, अक्सर आप देखेंगे पीले रंग की होती है और हरे पेड़ पौधों के फैली रहती है, और जिन पौधों पे फैल जाते हैं उनको सुखा देते हैं। क्यों? क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं जब वो अपना भोजन बनाते हैं तो जितना भोजन बनाते हैं उसको अमरबेल जो होती है वो लेते जाती है और पेड़ पौधे के लिए भोज्य पदार्थ उपलब्ध नहीं हो पाता है, इसलिए वो जो पौधे होते हैं वो सूख जाते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका पूरा पोषण, और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर आप इसकी नोट्स बनाना चाहते हैं तो या, या आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं या वीडियो को रोक करके बीच बीच में रोक के लिख भी सकते हैं। मैंने इसलिए इसको इस तरह से बताया जिससे आप नोट्स भी आसानी से बना सकते हैं। और मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि किसमें किस तरह से जो है पोषण होता है, जैसे स्वपोषी पोषण में पौधों पौधे अपना भोजन कैसे बनाते हैं, विषमपोषी जीव जो हैं जैसे अमीबा हो गया, मनुष्य हो गया, उसमें वो जो है अपना भोजन कैसे तैयार करते हैं, उनमें भोजन को जब भोजन वो ग्रहण कर लेते हैं तो उनमें क्या क्या क्रियाएं होती हैं, इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही में अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे हमारी नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।